हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं class tenth chapter pair of linear equation in two variable से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सम, जो कि सीबीएसई ने 2022 में पूछा था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सम में हमें दिया है find the value of a and b for which the system of linear equation, और हमें यहाँ पे दो इक्वेशन गिवन है और साथ ही हमें ये बताया है has infinite number of solutions. किसके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हैं? तो देखिए, स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर हम लिखते हैं तो हम इस तरह से लिखते हैं इसे कि a one x plus b one y plus c equal to zero, या सी वन भी लिख सकते हैं। और देखिए a two x plus b two y plus c two equal to zero. तो इस तरह से हम लिखते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो इसी से हम ए बी सी निकाल सकते हैं। तो देखिए, अगर हम देखें यहाँ पर ए वन जो है वो होगा हमारा थ्री, जो कि एक्स का कोफिशिएंट है, और बी वन हमारा यहाँ होगा फोर, जो कि वाई का कोफिशिएंट है। उसी तरह से देखिए, इक्वल टू के बाद ट्वेल्व पड़ा है तो ट्वेल्व को हम यहाँ लाएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, तो ये माइनस का हो जाएगा, तो हमारा सी वन जो है वो होगा माइनस का ट्वेल्व। अब दूसरी क्वेश्चन में देखें तो हमारा यहाँ पर ए टू जो है वो यहाँ पर है एक्स का कोफिशिएंट, जो कि ए प्लस बी है, इसको हम लिख लेंगे। और बी टू हमारा यहाँ पर है टू ब्रैकेट में ए माइनस बी, जो कि यहाँ वाई का कोफिशिएंट है, तो इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, तो two a minus two b इस तरह से मैं लिखूँगा इसको। और यहाँ पर मेरा सी टू अगर मैं यहाँ देखूँ तो वो है फाइव ए माइनस वन। अगर मैं इसको लेफ्ट में शिफ्ट करूँगा तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, ब्रैकेट के बाहर माइनस और फाइव ए माइनस वन। अब देखिए, जैसा कि आप जानते हैं, अगर इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन होते हैं तो उस केस में ए वन अपॉन में a two equal to b one upon में b two equal to c one upon में सी टू, ये होता है। तो पहले मैं इन दोनों का यूज़ करूँगा यहाँ पर, ठीक है। तो ए वन अपॉन में ए टू, अब देखिए ए वन क्या है मेरे पास, वो है थ्री, और ए टू क्या है ए प्लस बी, यहाँ इक्वल होगा बी वन यानी कि फोर, और बी टू देखें तो वो है two a minus two b. इससे मैं एक इक्वेशन बनाऊंगा और दूसरी तरफ मैं यहाँ पर ए वन ए टू के साथ में सी वन सी टू लूँगा, यानी कि इसके साथ में मैं इसको लूँगा। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ थ्री, यहाँ पर अपॉन में a plus b equal to, अब सी वन, सी वन यानी कि यह है माइनस ट्वेल्व, और यहाँ पर सी टू देखें तो वो हमारे पास है ब्रैकेट के बाहर minus five a minus one. अब हम क्या करेंगे कि इससे एक इक्वेशन बनाएंगे और इससे भी एक इक्वेशन बनाएंगे और इस इक्वेशन को आपस में जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास b की वैल्यू आएगी, और b की वैल्यू को मैं इक्वेशन में पुट करूंगा किसी भी एक, तो मुझे a की वैल्यू मिल जाएगी। तो आप भी सॉल्व करके देखिए। देखिए चलिए हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री को मैं टू ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा सिक्स ए, फिर थ्री को माइनस टू बी से मल्टीप्लाई करूंगा तो आ जाएगा माइनस सिक्स बी, ठीक है, इक्वल टू, अब फोर को करेंगे ए प्लस बी से तो four into a four a, और फोर को बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस फोर बी।
अब यहाँ पर सिक्स ए अपनी जगह पर है, फोर इधर आ गया माइनस का होगा, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस सिक्स भी अपनी जगह पर है, ये जो फोर भी है ये इधर आएगा तो ये माइनस का होगा, तो यहाँ पर आएगा ज़ीरो। अब देखिए सिक्स में से फोर गए तो यहाँ बचा टू ए, और माइनस माइनस होता है प्लस, तो प्लस करेंगे तो आएगा टेन, टेन बी और निशान बड़ी संख्या का माइनस का इक्वल टू ज़ीरो। अब पूरी इक्वेशन को मैं टू से डिवाइड कर दूं तो रिड्यूस कर सकता हूं इसको, तो मैं पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देता हूं, तो इसको टू से डिवाइड करूंगा तो आएगा ए, इसको टू से डिवाइड करूंगा तो आएगा फाइव बी, ये माइनस का है, इक्वल टू जीरो को टू से डिवाइड करूंगा तो रहेगा जीरो। तो इस तरह से फर्स्ट इक्वेशन बन गई मेरे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ देखें तो माइनस से माइनस यहाँ पर कैंसिल हो गया है। अब यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री को फाइव ए से मल्टीप्लाई कराएंगे तो यहाँ आ जाएगा फिफ्टीन ए, फिर थ्री को माइनस वन से कराएंगे तो आएगा माइनस थ्री, और यहाँ पर ट्वेल्व को a+b से कराएंगे तो twelve into a twelve a, और यहाँ पर बी से कराएंगे तो प्लस ट्वेल्व बी। अब देखिए फिफ्टीन ए अपनी जगह पर है, ट्वेल्व ए इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, उसी तरह से ट्वेल्व बी भी इधर आएगा तो वो भी माइनस का हो जाएगा। जो थ्री है इसको हम राइट में शिफ्ट कर लेते हैं तो ये प्लस का हो जाएगा। अब देखिए फिफ्टीन ए में से ट्वेल्व ए गया तो यहाँ बचता है थ्री ए और minus twelve b equal to three. पूरी इक्वेशन को मैं थ्री से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है, तो और रिड्यूस हो जाएगी, तो थ्री से इसको डिवाइड करूँगा तो आएगा ए, ट्वेल्व बी को थ्री से डिवाइड करूँगा तो थ्री फोर से ट्वेल्व, तो ये माइनस फोर बी, और इसको करूँगा थ्री से डिवाइड तो आएगा वन। तो इस तरह से ये मेरी सेकंड इक्वेशन बन गई है। अब हम सेकंड इक्वेशन को हम घटाएंगे फर्स्ट में से, तो मैं लिख लेता हूँ कि subtract equation second from equation first. तो आप फर्स्ट इक्वेशन पहले लिखी जाएगी जो कि होगी a minus five b equal to zero, जो कि यहाँ से लिया है, और second equation a minus four b equal to one. तो जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो साइन चेंज करेंगे, तो इसका प्लस है तो माइनस हो गया, ये माइनस है तो प्लस हो गया, ये प्लस है तो माइनस हो गया। तो देखिए ये कट गया, ठीक है, तो प्लस माइनस माइनस, तो फाइव में से फोर गए वन, वन को लिखने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है, निशान लगेगा बड़ी संख्या का यानी कि माइनस का, और यहाँ पर बचा है माइनस वन, ठीक है, तो इस माइनस से माइनस कैंसिल हो जाता है यहाँ पर, तो इस तरह से यहाँ बच जाता है b की वैल्यू वन। तो आप देखिए यहाँ पर b की वैल्यू वन आई है, तो जो हम इसको किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर लेंगे, तो मैं यहाँ लिख लूँगा कि put b equal to one in equation second. मैं सेकंड इक्वेशन में इसको पुट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर a minus four b equal to one के इक्वल है, तो a minus four multiply one, b की वैल्यू वन रख दी, इक्वल टू वन, तो यहाँ पर a minus four equal to one. तो यहाँ पर देखिए ये जो माइनस का फोर है वो राइट में शिफ्ट होगा तो ये प्लस का हो जाएगा, तो वन प्लस फोर। तो इस तरह से a की वैल्यू यहाँ पर आ जाती है फाइव। तो a और b की वैल्यू पूछी थी, तो b की वैल्यू वन है और a की वैल्यू फाइव है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड है, तो आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।